हमें वच्चो आज मैं आपको economics से class स्टार्ट करें हूँ सबसे पहले मैं आज आपको economics कर परिच्छे के बारे मी बताती हूँ मैं परिच्छे topic लेडि हूँ economics के बारे में बताऊंगी economics है क्या economics वह विग्यान है जिसमें मनिश्य मानों की आर्थिक किरियां का अधियन किया जाता है मनिश्य धन कमाता है उसको फर्च करता है तो जिसमें मनिश्य की आर्थिक किरियां हमाई दो प्रकाति होती है आर्थिक और अनार्थिक्स आर्थिक क्रिया उसे कहते हैं जिसके जो कारें धन कमाने के लिए कि अधरियाई है जैसे आर्थिक क्रिया को दान देती हूं कोई बैक्ति नोगरी करता है और रेतन पाता है तो वो कहलाएगा हमारी आर्थिक क्रिया और माता द्वार अपने बच्छों के लिए भोजन बनाना इंका उदेश्य धनकमाना नहीं होता बल्कि सेवा करना होता है इसलिए ये कारे अनार्थिक क्रिया कहलाएगा अर्षास में वे सबी क्रिया हैं जो धन कमाने के लिए के लिए अर्थात आर्थिक क्रियां को पुरा करने के लिए की जाते हैं का जिसमें का अधिम क्या जाता है उन सब क्रियां को हम आर्थिक अर्षास कहते हैं अर्षास के ज़र जनक माने जाते हैं वो एडम स्मिथ माने ज आरशास की परभाशाों को मुख्यते पांज बाँ आधी कि दनसमदी हिए दूसरी आधी कालियान समदी परभाशा यह तीसरी दूलकता समस्देट परभाशा है और पांच वी आवशक्ता विंता की परभाशा इसकल अलत पतार्यगी के बारे में बता हुआ दो सबसे पहले आते हम धंसममदी परिभाशें उंपर धंसममदी परिभाशें हमारी दिन है अड़क इसमेटे जो अश्छास के जनक माने जाते हैं। उन्होंने क्या है कि मलशयuit करता है धन कमाने के लिये और धन से ही मुनेश्य के आउशक्ताओं की तूटी होती है बीना धन के वह कुछ भी नहीं कर सकता ह। तो इन्होंने धन के उपर अधिक पल दिया है अधर धन सम्मंधी परिभाषाय दिए हैं हमारी अडर म, दूसरी परिभाषाय दिए हैं हमारी बहुतिक कल्यां सम्मंधी परिभाषाय यह, जो हमारी दिगए है, पॉफिस डॉक्र मॉर्चल द्वारा इन्होंने कहा है कि धन सब कुछ नहीं होता बनकि मनुष्य सब कुछ होता है यदि मनुष्य है तो धन है यदि मनुष्य नहीं है तो धन कुछ भी नहीं है तो इन्होंने मनुष्य के कल्या समधी परिभाशाएं दी है मोनिशी जो काम करता है वो धनकमानी क्लिक करता है लेकिन अपने आवशक्ताओं को पुरा करने के लिए दूर लबता सम्मधी परिभाश है दी हैं हमारी प्रॉफेसर प्रॉफेसर है अगली हमारी विकास केंदित परिभाशय हैं हमारी दीगे हैं समिलसन पॉफिसर समिलसन और हमारे भारती अर्षास्ति जिन्होंने आवशक्ता विहिंता सम्मधी परिभाशय दी हैं यह हैं हमारे जेके मेता इन्होंने यह भारती अर्षास्ति माने चाते हैं अब हम सबसे पहले आते हैं, अब मैं आपको समझाती हूँ कि किस राइटर ने कौन से पुस्तक लिखी है? Adam Smith, जो हमारी अश्चास के जनक है, उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है, Wealth of Nations, जो हमारी Dr. Marshall है, उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है, Principle of Economics, कोटिल लिए द्वारा हमारी लिखी के पुस्तक है, अर्शास्त्र, और Prof. Robbins द्वारा लिखी के पुस्तक है, अर्थ विज्यान के स्वरू एवम, महतो पर एक निबत, एन ऐसे अन दा नेजर एन सिगिवी सिग्निफिकेंस अफ एकोनोमिक्स साइंस, एक हमारी प्रॉफिसर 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 प्रॉफिगू, प्रॉफिगू के द्वारा लिखी के पुस्तक है, Economics of Well-Fair, यह अर्शास्त्र सियासे हैं, जो अर्शास्त्र में बहुत ज़्यादा माने जाते हैं, अब मैं आपको कराती हैं, अर्शास्त्र द्वारा दी गई अर्शास्त्र की परिभाशा, है, अर्थात्र अर्शास्त्र धन का दिव्यान है, इन्होंने धन के उपर अधिक पल दिया है, इन्होंने का धनी सब कुछ है, यहनि सब काम जो किये जाते हैं, वो धन कमाने के लिए किये जाते हैं, और अर्षास में धन सम्मादित क्रियाओं का ही अध्यान कियाओ चाता है तो यहोंने जो आड़म स्विधा इन्होंने कारप बल दिया है धन पर आगे आतियों में मार्शल द्वारा दी गई अर्षास की परिभाशा प्रोफिशर बार्षद वरादी के अर्षास की परिवाशा अर्षास जीवन के साधान व्यवसाई में मनुश्य की क्रियाओं का अध्यन है वह यह पता लगाता है कि मनुश्य किस प्रकार धन कमाता है आय कमाता है और व्यव करता है इस प्रकार यह एक ओर धन का भी क्यान है धन का अध्यन है लेकिन जो दूसरी ओर जो इससे भी अधिक महत्यपून है मनुश्य का है मनुश्य के अध्यन का एक भाग है अर्था इन्होंने का है कि धन सब कुछ है लेकि उससे उपर मनुश्य है मनुश्य है तो धन है मनुश्य ने तो धन भी नहीं है तो इन्होंने मनुश्य के उपर अधिक बल दिया है तीसी परभाश है प्रफेसर राबिंस की राबिंस ने कहा है कि अर्षास वह विज्ञान है जिसमें साध्यों और वैकल्पिक प्रियोग वाले सीमित साधनों से संबंदित माना व्यवार का अध्यन किया जाता है अर्थाद यती साधन सेमित हो तो उनके द्वारा मनुशय कारे कर सकता है साधनों में मनुशय कैसे दिन कमा सकता है इन्होंने उसके वपर बन दिया है तो वहरे तीन अरशास दिने मैं परिभाश आये धी है ये बहुत ज़्यादा है और आपको भी याद करिदे आज मैं इतना पढ़ारी हूँ करके मैं आगी के बारे में नेक्स क्लास में पढ़ा हूँ